हेलो फ्रेंड स्वागत थे आपका दोस्तो आज मैं आपको अंडायट फोन में ऐसे तीन एप बताने वाला हूँ जो आपके डिलीटेट फोटो को रिकवर करने में काफी मदद करेंगे जियां दोस्तो ऐसे तीन अप्लिकेशन यदि आपके रिसेंटली में कोई फोटो डिलीट होती है या फिर दोस्तो कितने भी महीने पुरानी आपकी फोटो डिलीट हो चुकी है यदि आपका वही फोन है सेम वही फोन है तब तो आपकी फोटो आराम से आजाएगी बस आपको फोन डिवाइस चेंज नहीं होना चाहिए उसी फोन में वो तीन अप्लिकेशन को आपको इंस्टाल करना होगा और 100% उसका रिजाट आपको देखने को मिल जाएगा तो यह देख सकते हैं आप यह टाउप रेटेड अप्लिकेशन है यह टाउप रेटेड में बटे सारी काम काम कौन से अप्लिकेशन करती है तो दोस्तों यहां पर वह ट से पहलेड हुई है तो अदि आपको वापस लाना है तो आप फ़रप पार्टी एप का सहरा तो लेना ही पड़ेगा तो दोस्तो ये third party app में से तीन ऐसे applications मैं आपको बताने वाला हूँ जो app आपको बहुत help करेंगे आपकी photo को recover करने में तो इस वीडियो का complete देखिए ताकि आपको ये पता चल सके और दोस्तो आपको ये पता चल सके कि application को run कैसे करते हैं दोस्तो application का नाम पता चल जाने मातर से आप photo को recover नहीं कर सकते जब तक कि उसकी सारी process आपको पता नहीं हो जाती है तो देखिए मैं पहला application जो आपको discuss करने वाला हूँ वो है photo recovery इसमें algorithm based काम करता है यहाँ दोस्तो यदि आपकी photo कितने भी पुरानी आपको mobile की नहीं होगी यह उसको भी recover करके लाके दे देगा यह algorithm based काम करता है जैसे कि आप देख सकते हैं इसको हम open करते हैं तो यही application आपको install करना होगा photo recovery नाम से आता है बट बहुत सारे application होते है photo recovery नाम से जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पहला ना फाइल रिकवरी फोटो रिकवरी तो दोस्तों यहाँ पर आपको application को permission देना होता है जैसे आप देख सकते हैं जो जो step मैं follow करूँगा वही step आप यह फालो करते हो तब तो आप लाल होगे वापस बहुत आसानी जैसे कि आप photo recovery permission नहीं दिया थे हैं से permission देदेंगे और back हो जाएंगे ठीक है अब इसे हाँ से okay कर देंगे देखे recovery algorithm first algorithm second algorithm first यदि आपकी कुछ ही photo है जैसे thousand photo तक आपको रिकवर करना है तो algorithm first का यूज कर सकते हैं या जब से mobile लिए हैं तब से लिकारब और वो photo आपको सो कर जाएंगे तो यह पहला application था जिसके थुरू आप photo को आपस ला सकते हैं और यह 100% आपको result देता है दोस्तो दूसरा जो application है वो है file recovery फाइल रिकवरी जो application है दोस्तो यहाँ पर आप इसको उपन करेंगे तो यह जो है इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं रहता है इसमें परमिसन नहीं आपने दिया है तो ठीक है नहीं दिया तो यह बोल लग परमिसन दिजिए तो आप परमि application को यूज कैसे करना है तो आपको नहीं पता है तो दोस्तो आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं कई वीडियो मैंने बनाए हैं आपको पता चल जाएगा वैसे आप फोटो वापस लाना चाहते है तो फोटो स्कैन पर क्लिक करेंगे और जैसे आप अलाव कर देंगे तो वापस करके दे देगा तो हम बाहर आ जाते हैं तो दोस्तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको मैंने दो application का नाम बता दिया है जो कि बहुत ही बेस्ट है और तीसरा application है दोस्तो यह media recovery मेडिया recovery अथवा डाक्टर फोन का भी यूज कर सकते हैं या फिर dampish कर यह मतलब recently यह फोटो के लिए काम करते हैं यह तीसरा application बट इनमें 100% result नहीं मिलता है बट यदि आपकी सिस्टाम में आपकी mobile पर यह काम कर जाए यह applications और इन्हें आप वापस लाने तो एक बार आप जरूर ट्राय करिए धनवाज चैनल विजिट करने के लिए आप इन application में किसी भी इक application को ट्राय करेंगे तो 100% आपको result मिल जाएगा और आपको कहीं भटकने की यूरत नहीं पड़ेगी यह दोस्तों नहीं आता है यदि आप mobile reset मार देओ तब वापस नहीं आएगा otherwise यदि आपने delete बस किया है तो 100% वापस आ जाएगा मैंने आपको live media recovery के थूप करके भी दिखाया है otherwise आप इनको भी मैं यूज़ करके दिखा सकता था फायर रिकवरी फोटो रिकवरी बट यह काम करते हैं 100% मैंने इनको देखा है काम करते हैं इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ तो आप एक बार जरू ट्राई करिएगा धन्नवाद चैनल विजिट करने लिए बहुत बहुत धन्नवाद